Welcome to Carb Academy. In this video class six mathematics chapter three playing with number का Exercise 3.5 को सॉल्व करेंगे। 3.5 बहुत ही आसान है और सारे क्वेश्चन को बहुत ही स्लो करके आप लोगों को समझाने की कोशिश करेंगे। एक बार पढ़ने के बाद फिर आप लोग कोई डाउट ना आए, ठीक है। और इससे पहले वाले वीडियो आपने नहीं देखा है तो जाइए प्लेलिस्ट में सारे वीडियो हैं, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, here are two different factor trees for sixty, write the missing number. देखो यहाँ पर हमें फैक्टर राइट करना है, ठीक है, किसका भाई, 60 का। और 60 के लिए ए और बी दोनों जगह 60 ही है, लेकिन दोनों का जो ट्री है ना अलग अलग है। अब ट्री करने के बाद इसने फैक्टर किया, फैक्टर करने के बाद कुछ मिसिंग भी छोड़ दिया, तो उसी मिसिंग नंबर को हमें राइट करना है, ठीक है। तो देखो हम पहले से हम अपने पेज पर इस क्वेश्चन को राइट कर चुके हैं और यहाँ पर आपको सॉल्व करके बताएंगे, ठीक है। ए नंबर है, ये देखो सिक्सटी, सिक्सटी में इसने क्या किया, टेन से इसने डिवाइड किया, इसमें टेन सिक्स जा सिक्सटी, देखो सिक्स आ गया। अब ये तो टू पार्ट्स में डिवाइड हो गया, जब इन दोनों को मल्टीपल करोगे ये सिक्सटी आ जाएगा। अब यहाँ सिक्स आया है और यहाँ टू है, तो टू में इसमें क्या करेंगे, डिवाइड, टू थ्री जा सिक्स, क्या आएगा थ्री, तो यहाँ मिसिंग में क्या भर देंगे, थ्री भर देंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है, यहाँ पर टू थ्री जा सिक्स, अब इन दोनों को मल्टीपल करोगे ना तो ये चीज़ आ जाना चाहिए, तो थ्री टू जा सिक्स, ठीक है। अब ये देखो टेन है, अब फाइव में इससे डिवाइड करेंगे, फाइव टू जा टेन, टू टाइम्स, यानी यहाँ पर क्या राइट करेंगे टू, हो गया। अब इन दोनों को जब मल्टीपल करेंगे तो फाइव टू जा टेन, देखा कितना मिसिंग नंबर को हमने राइट किया। अब ये देखो यहाँ पर देखो सिक्सटी है और ये मिसिंग है, तो यहाँ पर क्या होगा, देखो यदि थर्टी में टू थर्टी में टू से मल्टीपल करेंगे क्या होगा सिक्सटी, या सिक्सटी में थर्टी से डिवाइड कर दो, सिक्सटी में थर्टी से डिवाइड करेंगे कितने टाइम्स में, टू टाइम्स में, ठीक है। अब देखो टू आ गया। अब यहाँ देखो थर्टी है, अब थर्टी में टेन से डिवाइड करेंगे कितने टाइम्स में, थ्री टाइम्स में, ये भी आ गया। अब यहाँ देखो यहाँ पर हमें कुछ नहीं पता है, यहाँ पर हमें कुछ नहीं पता है, तो फिर क्या करेंगे, यहाँ टेन है, यहाँ पर भी कुछ नहीं है, यहाँ पर भी कुछ नहीं है, तो अपने मन से, ठीक है ना, हम क्या करते हैं कि यहाँ पर टू से डिवाइड कर देते हैं, टू फाइव जा टेन। देखो जब इनको मल्टीपल करें ना तो आपका ये नंबर आ जाना चाहिए।
तो मल्टीपल करो तो इनको, जब मल्टीपल करोगे फाइव टू जा टेन, तो यहाँ पर टू राइट कर दो, यहाँ पर फाइव। आप यहाँ पर फाइव भी कर सकते हो, यहाँ पर टू भी कर सकते हो। यहाँ वहाँ लिखने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। मान लो कि कोई लड़का यहाँ पर फाइव लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, फाइव टू जा टेन, यहाँ टू रख दो, हमने टू रखा है यहाँ फाइव आया है, ठीक है। तो बस आपको डिवाइड करके चेक करना होता है, मिसिंग नंबर को राइट कर देना होता है, तो बहुत ही आसान होता है और आपके एग्जाम में इसका क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट सबका, गुड। क्वेश्चन टू है, write factor are not included in prime factorization of composite number. बताओ तो कौन सा नंबर है। तो देखो, जब भी हमारा इस तरह का क्वेश्चन पूछे, पूरा मतलब नंबर में वन ही एक ऐसा है जिसका कोई prime factorization of composite number नहीं होता है, ठीक है ना। One is the factor which is not in the prime factorization of composite number. कौन होता है? वन होता है। तो इस क्वेश्चन को हम पहले से लिख चुके हैं, आप इसका आंसर देना चाहते हो तो सिर्फ आप वन भी लिख सकते हो, नहीं तो थोड़ा सा अच्छा सा लिखना चाहते हो, थोड़ा इसको बना करके, तो आप ऐसे लिखो कि one is, one is the factor, the factor which is not, which is not in the prime, in the prime fact, uh, factorization of composite number, composite number, ठीक है ना। वन ही एक ऐसा है जिसका कोई prime factorization of composite number नहीं होता है, ठीक है ना। याद रहेगा, कभी भूलोगे नहीं, गुड। अब देखो क्वेश्चन थ्री है, write the greatest four digit number and expresses it in the terms of its prime factor. देखो आपसे बोला गया है कि write the greatest four digit number. अब आपसे हम बोल दें कि बताओ कि वन डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर क्या होता है, तो क्या बताओगे? नाइन। टू डिजिट का डबल नाइन, थ्री डिजिट का थ्री नाइन, फोर डिजिट का फोर नाइन, बिल्कुल सही। तो हमसे बोला गया है क्वेश्चन नंबर थ्री का Solution देखो क्या बोला गया था, the greatest four digit number. तो पहले लिखेंगे the greatest the greatest four digit four digit number क्या होगा, फोर नाइन होगा। ठीक है, ये तो आप लोग को पता है ना कि ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर जो होता है फोर नाइन होता है। कंप्लीट, कोई डाउट नहीं। अब चलो, अब जब हमें पता चल गया कि हमें ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर, तो मैं अब इसे क्या करूँगा, आपसे क्या बोला गया है, expresses in expresses it in the terms of prime factor. इसको एक्सप्रेस करो प्राइम फैक्टर में। तो इसको प्राइम फैक्टर में कन्वर्ट करने के लिए ट्री मेथड का उपयोग करेंगे और इनको हम सबसे पहले थ्री से डिवाइड करेंगे। किससे? थ्री से। थ्री से जब डिवाइड करेंगे ये कितने टाइम्स में, three thousand three hundred three thousand three hundred thirty three times में क्या होगा, ये डिवाइड हो जाएगा, होगा ना। सबसे छोटे नंबर से इसको डिवाइड किया जाता है, बस ट्री मेथड लगाएंगे। ठीक है, ये हो गया। अब थ्री को हम क्या कर सकते हैं, थ्री को हम यदि थ्री से करें या वन से कर दें, वन से थ्री टाइम्स में थ्री आएगा। इसको मैंने अंत तक कर दिया। अब इसको भी करना है ना, तो इसको भी मैं क्या करता हूँ, थ्री से कर देता हूँ। तो थ्री से करूँगा तो क्या आएगा, वन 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 आएगा। ठीक है, अब ये तो हो गया क्योंकि थ्री का हमने यहाँ पर कर दिया, तब इसको करने की नीड नहीं है, बस इतना ही पर छोड़ दो। अब इसको आगे बढ़ाएंगे, इसको मैं कितना से कर दूँ, मानकर चलो मैं इलेवन से कर देता हूँ। इलेवन से करूँगा तो क्या होगा, one zero one, one hundred one times में ये डिवाइड हो जाएगा। अब इलेवन तो नहीं हो सकता, वन हंड्रेड वन भी नहीं हो सकता, तो बस आपको इतना ही पर छोड़ देना है। आपको अंत तक इसको क्या करना है, बस फैक्टराइजेशन कर देना है और इसमें कुछ है ही नहीं। ठीक है ना। तो हमारा जो प्राइम फैक्टर आया, लिखेंगे the prime factor, the prime factor क्या होगा, वन होगा, थ्री होगा, थ्री होगा, इलेवन होगा, वन हंड्रेड वन होगा। तो वन तो लिखने से कोई प्रॉफिट नहीं है, तो थ्री और एक ये थ्री और ये इलेवन और ये वन हंड्रेड वन, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर। अब आपको सर आपने कहाँ से लिखा, तो जो अंत में बचता है ना वही हमारा प्राइम फैक्टर होता है। ठीक है ना, अंत में देखो ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। वन लिखने से कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए हमने वन को नहीं लिखा, बाकी सबने लिख दिया। ठीक है, तो ये होता है ट्री मेथड से प्राइम फैक्टराइजेशन, बहुत ही आसान है। अब क्वेश्चन फोर को देखो। क्वेश्चन फोर है, write the smallest five digit number and expresses it in the form of the prime factor. वही थ्री वाला ही फोर है, बस इसमें क्या डिफरेंट है ना कि उसमें ग्रेटेस्ट बोला था, इसमें स्मॉलेस्ट बोला है। ठीक है, तो सबसे पहले लिखेंगे फाइव डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर।
क्वेश्चन नंबर फोर का Solution, ठीक है। तो the smallest, the smallest five digit number is one पर कितना जीरो, फोर जीरो। ये क्या होता है हमारा फाइव डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर, ठीक है। अब इनको क्या करना है आपको, हमने तो ये लिख लिया कि फाइव डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर, इसको प्राइम फैक्टराइजेशन करना है ट्री मेथड से। तो सबसे पहले मैं इसको क्या करता हूँ, टू से डिवाइड करता हूँ, ठीक है। हमने इसको किया टू से, टू से करेंगे तो क्या होगा, टू से जब करेंगे तो फाइव हंड्रेड टाइम्स में, फाइव हंड्रेड के five thousand, five thousand times में ये डिवाइड हो गया। अब टू को तो करने से कोई प्रॉफिट है नहीं, इसको करता हूँ, इसको अगेन मैं टू से कर देता हूँ। टू से करूँगा तो क्या होगा, जब टू से करेंगे टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, ये हो जाएगा two twenty five hundred, twenty five hundred. अब इस टू को करने से कोई प्रॉफिट नहीं, इनको करता हूँ तो इनको मैं टू से करता हूँ अगेन, टू से करूँ या उससे भी छोटे नंबर से कर दूँ, टू से भी करेंगे तो काम चलेगा, ऐसा नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ ना, इसको थोड़ा बड़े नंबर से कर देता हूँ, थोड़ा जल्दी बन जाएगा। ट्वेंटी फाइव से ही कर दिया। अब ट्वेंटी फाइव से मैंने जब किया तो कितने टाइम्स में, हंड्रेड टाइम्स में, ठीक है। अब इन दोनों को करना होगा क्योंकि बड़ा नंबर आ गया ट्वेंटी फाइव और ये हंड्रेड, तो ट्वेंटी फाइव को करने के लिए मैं फाइव से करता हूँ और ये भी हमारा फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव। हंड्रेड को करने के लिए मैं किससे करूँ, टेन से कर देता हूँ और यहाँ पर भी आएगा टेन। अब टेन को करना है ना, तो टेन को करने के लिए मैं टू से कर देता हूँ तो यहाँ पर क्या आ जाएगा फाइव। यहाँ भी मैं टू से कर देता हूँ तो यहाँ पर क्या आ जाएगा फाइव। देखो फाइव भी अब नहीं होगा, टू भी नहीं होगा, फाइव भी नहीं, टू भी नहीं, फाइव भी नहीं, फाइव भी नहीं, और ये टू भी नहीं, टू भी नहीं। तो ये जो अंत वाला जो नंबर मिला है, ये वाला, रे वाला, ये, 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 ये सब क्या है, हमारा प्राइम फैक्टराइजेशन है, ठीक है। तो लिखेंगे the prime, the prime factor of ten thousands are, क्या हो जाएगा, two into two five into five into two into five into two into five, ये जो होंगे हमारे सारे क्या होंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन। आप सेपरेट करना चाहते हो तो सारे टू को एक जगह लिख दो और फाइव को एक जगह लिख दो, बात एक ही है, ठीक है ना। तो ये हमारा क्वेश्चन फोर कंप्लीट होता है। मेन जो चीज़ है ना, आपको ये सब आना चाहिए कि स्मॉलेस्ट फाइव डिजिट नंबर कौन होता है, ग्रेटेस्ट फाइव डिजिट नंबर कौन होता है, ठीक है ना। ये आ गया तो बाकी तो आप बना ही दोगे, समझ गए। चलो क्वेश्चन फाइव देखो, find all the prime factor of 1729 and the arrange them the ascending order. Now state the relation if any between two consecutive prime factor. देखो इस क्वेश्चन का मतलब क्या है, वही ट्री मेथड से फैक्टर पहले फाइंड करो। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है हमारा, आ, वन सेवन टू नाइन है ना। हाँ, इस नंबर को क्या करना है, पहले आपको प्राइम फैक्टर कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, ऐसे बॉक्स बना लिया और इसको मैं करता हूँ, कितना से डिवाइड हो जाएगा, टू से होगा, थ्री से होगा, नहीं होगा, फाइव से भी नहीं, डायरेक्ट सेवन से होगा। सेवन से जब हमने इसको डिवाइड किया तो कितना आएगा, सेवन टू जा ट्वेंटी फोर, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, ये two hundred forty seven times में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अब ये सेवन तो नहीं हो पाएगा, लेकिन ये हो जाएगा कितना से भाई, थर्टीन से, थर्टीन वन जा थर्टीन और थर्टीन और ये हो जाएगा थर्टी नाइन जा, थर्टी नाइन जा हमारा हो जाएगा वन हंड्रेड सेवेंटीन, यानी हमारा नाइन टाइम्स, यानी नाइनटीन टाइम्स में डिवाइड हो जाएगा। जब हमने one hundred seven, one thousand seven hundred twenty nine को नाइन सेवन से किया तो ये आया, इसको मैंने थर्टीन से किया तो ये आया। तो इसका जो प्राइम फैक्टर बना सेवन, थर्टीन और नाइनटीन बना, ठीक है। तो लिखेंगे prime factor, prime factor of one thousand seven hundred twenty nine are क्या मिला, सेवन, थर्टीन और नाइनटीन, ठीक है। अब देखो आपसे बोला गया है कि now state the relation if any between two consecutive prime factor, इनके बीच में क्या रिलेशन है। तो देखो मेरे को ये रिलेशन दिख रहा है कि इनके जो बीच का डिफरेंस है ना सिक्स सिक्स है। देखो सेवन के बाद थर्टीन सिक्स का डिफरेंस, थर्टीन के बाद नाइनटीन सिक्स का डिफरेंस, तो ये हम बात लिख देंगे। वो पूछा है कि आपका इसमें क्या रिलेशन दिख रहा है, तो सिक्स का डिफरेंस दिख रहा है, तो लिखेंगे the difference of, the difference of two consecutive prime factor, two consecutive prime factor is 6। इनके बीच में डिफरेंस क्या है, 6 का डिफरेंस है और सब क्या है, प्राइम फैक्टर है। ठीक है, बस ये बात आपको लिख देना है। चलो 6 देखो, 6 क्या है कि the product of 3 consecutive number is always divisible by 6, verify the statement with the help of the some example. देखो यहाँ पर the product of 3 consecutive मतलब ऐसा 3 कंजुकेटिव नंबर लो जिनको मतलब मल्टीपल करें तो 6 से क्या हो जाए, डिविजल हो जाए। Statement with the help the some example, आपको एग्जाम्पल लेकर के बताना है। क्वेश्चन नंबर 6, एग्जाम्पल मैं ले रहा हूँ और दो एग्जाम्पल लेना है, दो लेना है कितने, तीन लेना है आ, आपको, मतलब एक ही से काम हो जाएगा। The product of 3 consecutive मतलब कुछ एग्जाम्पल लेना है तो हम दो एग्जाम्पल लेकर बता देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर एक बात बोला है, आपको जो नंबर लेना है वो क्या लेना है भाई, वो आपको लेना है the product of 3 consecutive number always divisible. अच्छा कोई भी नंबर लेना है लेकिन कंजुकेटिव होना चाहिए। तो मैं एक लेता हूँ 2 और एक लेता हूँ 3 और एक लेता हूँ 4। ये तीनों क्या है, कंजुकेटिव। कंजुकेटिव का मतलब होता है लगातार। हमने नंबर लिया, अब इनको जब मल्टीपल करेंगे क्या आएगा, 24। देखो 6 से डिविजल हो जाएगा। अगेन एक और लो और एक लेता हूँ 4 5 6, इनको जब मल्टीपल करूँगा 4 5 या 20, 26 या 120। ये देखो ये भी 6 से डिविजल हो जाएगा। तो आपको वही 3 कंजुकेटिव नंबर लेना है, उनको प्रोडक्ट करना है। प्रोडक्ट का मतलब मल्टीपल, जो नंबर मल्टीपल करने के बाद आंसर आएगा वो 6 से डिविजल होना चाहिए। ये भी हो जाएगा और ये भी हो जाएगा। ठीक है, 6 भी कंप्लीट हो गया, कोई डाउट नहीं है। चलो 7 देखो, 7 क्या बोला है, 7 क्वेश्चन है, the sum of the two consecutive odd number is divisible by 4, verify this statement with the help the sum example. अब यहाँ पर देखो आपको sum of two consecutive odd number लेना है, ठीक है ना, इनको सम मतलब ऐड करना है, जो डिविजल हो जाना चाहिए 4 से। आइए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 7, एग्जाम्पल लेते हैं। सबसे पहले हमें 2 कंजुकेटिव लेना है, जो क्या होना चाहिए, प्राइम। क्या बोला है, हम्म, ये क्या होना चाहिए, the sum of the two consecutive odd number, odd number लेना है और कंजुकेटिव मतलब लगातार होना चाहिए। तो मैं लेता हूँ 3 प्लस 5। देखो 3 भी ऑड है, 5 भी ऑड है, दोनों कंजुकेटिव, इनके बीच में क्या है, इवन आता है ना, दोनों क्या है, लगातार ऑड नंबर है। ठीक है, इनको जब सम करूँगा तो क्या होगा, 8। अब 8 जो आया ना, ये आपको किससे डिवाइड होना है भाई, 4 से। तो 8 हमारा जो आया 4 से डिविजल हो जाएगा। तो लिखेंगे equal to eight and eight is, जो एट हमारा आया है eight is divisible by, divisible by four. और जो एट हमारा है, जो एट हमारा आया है वो फोर से क्या है, डिविजल है। ऐसे ही आप और एग्जाम्पल लो, एक फाइव और सेवन ले ले रहा हूँ, फाइव और सेवन को ऐड करो क्या होगा, ट्वेल्व। ये दोनों क्या है, ऑड नंबर है, दोनों को सम किया ट्वेल्व आया। अब ये ट्वेल्व जो है ये क्या है, फोर से डिविजल है, तो twelve is divisible by four, ठीक है। उसके बाद और एक एग्जाम्पल लो, सेवन और नाइन, इनको ऐड करोगे क्या होगा, सेवन नाइन सिक्सटीन, ये भी फोर से क्या हो जाएगा, divisible, and sixteen is divisible by four, हो गया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है ना बहुत आसान है, बस आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा ना, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। क्वेश्चन एट है, in which of the following expression prime factorization has been done. इसमें जो नंबर गिवन है ना, इन नंबर का जो एक्सप्रेशन किया गया है, फैक्टराइजेशन किया है, बताओ कौन कौन एक्सप्रेशन इसका प्राइम में आया है। ट्वेंटी फोर है तो टू थ्री फोर, तो टू थ्री तो प्राइम है लेकिन फोर नहीं है। फिफ्टी सिक्स का सेवन टू टू टू, देखो इसका जो है ना फिफ्टी सिक्स का जो फैक्टराइजेशन है ये सारे प्राइम में है। सेवेंटी का टू फाइव सेवन, ये भी देखो प्राइम में है। फिफ्टी फोर का टू थ्री नाइन, नाइन तो प्राइम नहीं है तो इसका नहीं है, तो बी और सी जो है ना प्राइम फैक्टराइजेशन है, ठीक है। तो लिखेंगे question number eight, in expression, in expression B and C are prime, prime factorization has been, has been done, ठीक है। नाइन, क्वेश्चन नाइन है, eighteen is divisible by both two and three. जो एटीन है ये हमारा टू और थ्री से डिविजल है। It is also divisible by two into three equal to six, मतलब जब इसको मल्टीपल किए तो सिक्स आया, सिक्स से भी क्या है, डिविजल है। Similarly a number is divisible by both four and six. अब देखो ऐसा एक नंबर है जो फोर और सिक्स से डिविजल है, कौन सा नंबर है आपको खुद सोचना है, ठीक है। Can we say that the number must also be divisible by four into six equal to twenty four. अब बताओ दोनों को जब मल्टीपल करेंगे फिर भी वो नंबर से डिविजल होगा। If not give the example justify your answer. तो पहले तो हमें ये नंबर ढूंढना है कि जो नंबर फोर और सिक्स से डिविजल हो। तो फोर और सिक्स से डिविजल होने के लिए हमारा कौन सा नंबर है, वो है हमारा ट्वेल्व। अब आपको सर आपको कैसे पता, तो जो फोर और सिक्स दिया है ना उनका हम एलसीएम फाइंड कर लेते हैं रफ में।
देखो टू से टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, इनको मल्टीपल करो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व वो आएगा। वो नंबर कौन है जो फोर सिक्स से डिविजल होगा, ट्वेल्व। तो अब हम देखेंगे कि जो ट्वेल्व है वो फोर और सिक्स तो डिविजल हो जाएगा, लेकिन जब इन दोनों को मल्टीपल करके ट्वेल्व को डिविजल करेंगे होगा नहीं होगा, क्योंकि ट्वेल्व है और ट्वेंटी फोर आ जाएगा तो बड़ा हो जाएगा ना, ये छोटा पड़ जाएगा तो नहीं हो पाएगा। तो लिखेंगे नो, क्या लिखेंगे, no number twelve is, twelve is divisible by both, कौन कौन, six and four, but twelve is not divisible by, not divisible by twenty four. ठीक है, ये हमारा नाइन नंबर कंप्लीट। अब टेन नंबर देखता हूँ, टेन नंबर क्या है, टेन नंबर देखो, टेन नंबर है कि I am the smallest number having four different prime factor, can you find me. अब बोल रहा है कि मैं कौन सा एक स्मॉलेस्ट नंबर हूँ जो फोर डिफरेंट प्राइम फैक्टर होंगे, अलग अलग होंगे, एक जैसा नहीं। ठीक है, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, स्मॉलेस्ट के लिए मैं स्मॉलेस्ट प्राइम फैक्टर लिखता हूँ, लिखेंगे the smallest, the smallest four prime, four prime factor, four prime factor नहीं नंबर्स लिखना है, प्राइम नंबर्स आर क्या क्या होगा, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर सबसे पहले तो टू होता है, उसके बाद थ्री, उसके बाद फाइव, उसके बाद सेवन। हमें फोर चाहिए, फोर लिख दिए। अब इनका मल्टीपल करेंगे, ठीक है ना, अब मल्टीपल करेंगे, लिखेंगे hence the required, the required number, इनको मल्टीपल करेंगे two into three into five into seven, तो टू थ्री जा सिक्स, सिक्स फाइव जा थर्टी, थर्टी सेवन जा टू हंड्रेड टेन। तो टू हंड्रेड टेन जो नंबर होगा हमारे क्या होगा, ये इसका क्या बोला था कि कैन वी फाइंड मी, बस उसको फाइंड तो करना था, तो कौन सा नंबर है, तो टू हंड्रेड टेन है। ठीक है, तो इस तरह से हमारा थ्री पॉइंट फाइव कंप्लीट होता है। बहुत ही आसान है, अच्छे से पढ़ोगे तो सारे समझ में आएगा। कोई डाउट आता है, प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। ठीक है, थैंक यू सो मच।